Hello everyone, welcome back to my channel. मैं गीत कौशिक। कैसे हैं आप सभी? I hope सभी अच्छे ही हो गए। तो आज की video में हम सीखेंगे kalidar lehenge ki cutting. ये हमारा फैब्रिक है जो मैंने फोल्ड कर लिया है। उससे पहले मैं आपको समझा देती हूँ कि कली हमें कितनी लेनी है।
अब फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हम अपनी कली की चौड़ाई कितनी रखेंगे। जो हमारी कली होती है उसकी शेप कैसे होती है, एक साइड से हमारी सीधी होती है और दूसरी साइड से हमारी कली ऐसे तिरछी जाती है। सभी कलियों की शेप ऐसे ही बनेगी, एक साइड से सीधी और दूसरी साइड से तिरछी। अब हम हमारी कली की चौड़ाई निकालेंगे। कली की चौड़ाई निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जितनी भी हमारी कमर होगी, जितनी भी हमारी कमर होगी उससे हम हमारी कलियों को डिवाइड कर देंगे। तो ये डिवाइड करने पर 3.2 आया है, मतलब 3.25 इंच की हमारी कली आई है। अब हम, क्योंकि हमारी कली जब ज्वाइंट होगी, इधर से भी ज्वाइंट होगी, इधर से भी ज्वाइंट होगी, तो आधा आधा इंच दोनों साइड से चला जाएगा, मतलब तैयार होके ये 2.25 इंच की बचेगी। इसीलिए हम जो हमारी कली की कटिंग करेंगे उसमें हम 1 इंच प्लस करके करेंगे, तो हमारी कली 4.25 इंच की ये कली ऐसे बनेगी। ये 4.25 इंच की हमारी कली बनेगी। नीचे से हम अपने कपड़े के अकॉर्डिंग, अगर आपको कम घेर वाला बनाना है तो आप 8 इंच ले सकते हो, ज्यादा घेर का बनाना है 10 इंच ले सकते हो, या आप 12 इंच भी इसमें ले सकते हो, जितनी आपकी जरूरत है उसी के अकॉर्डिंग। ये हमारी कली की चौड़ाई आ गई 4.25 इंच। और उसके बाद हम लेंथ कैसे लेंगे, हमारी 40 इंच की लेंथ है और ऊपर हम 2 इंच की अलग से बेल्ट लगाएंगे, तो हम इसमें से इसको कम कर देंगे। जो हमारी टोटल लेंथ होगी उसमें से हम ओनली जैसे 2 इंच की बेल्ट लगाएंगे और आधा इंच यहाँ से हम लेस लगाएंगे, फोल्ड नहीं करेंगे। अगर फोल्ड करना है तो फोल्ड का भी मार्जिन हम इसमें ले लेंगे, बट हम लेस लगाएंगे तो आधा इंच ही जाएगा और आधा इंच यहाँ पे बेल्ट जोड़ने में जाएगा। ठीक है, हमारी 2 इंच की बेल्ट एक्स्ट्रा लगनी थी, बट आधा आधा इंच इसमें चला गया, 1 इंच बचा हमारे पास। तो हम अपनी 39 की लेंथ निकालेंगे कलियों की। सिंपल कहो तो मैं आपको बता दूं, अगर जितनी भी आपको लेंथ है आपकी, मान लो आपकी 42 भी है लेंथ और 2 इंच की आप बेल्ट लगा रहे हो, तो भी इसमें से 1 इंच माइनस कर लेना, 41 इंच की आप अपनी कलियों की लेंथ निकाल लेना। अब मैं आपको फैब्रिक पे समझाती हूँ कि हमें लहंगे की कटिंग कैसे करनी है।
ये हमारा फैब्रिक है फ्रेंड्स। अब इसकी बॉटम में, जो लहंगे की बॉटम है उसमें हम लेस से बॉर्डर बनाएंगे। ये हमारी लेस है। अब हम अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग अपने फैब्रिक को नापेंगे। जो हमारे ये फैब्रिक में एम्ब्रॉयडरी बनी हुई है ये लेंथ से कम है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, ऊपर और नीचे हम प्लेन फैब्रिक रख लेंगे, क्योंकि नीचे हम लेस का बॉर्डर बनाएंगे, ऊपर भी हम लेस लगाएंगे, जो हमारा नेफा होगा तो उसमें हमारी कवर हो जाएगी। तो इसको नापने पे हमारी एक एक इंच हमें एक्स्ट्रा प्लेन फैब्रिक इसके अंदर ऐड करना पड़ेगा। तो मैं ये निशान लगा लेती हूँ फोल्ड करके, दोनों साइड को अच्छे से हम फोल्ड कर लेंगे और एक इंच का हम इधर से निशान लगा लेते हैं और एक इंच हम इधर से निशान लगा लेते हैं और इसे सीधा करके हम यहाँ से कट कर देंगे। ऐसे फोल्ड करने से फ्रेंड्स ये सीधा कट हो जाएगा, इसीलिए मैंने इसे फोल्ड करके रखा है। ये हमारा कट हो गया है। अब हम अपनी कलियों का निशान लगाएंगे। उसके लिए हम फ्रेंड्स मैंने आपको पहले ही समझा दिया था कि हम सवा चार इंच की कली ऊपर से लेंगे और दस इंच की हम नीचे से लेंगे। तो हम सबसे पहले ऊपर से हम सवा चार इंच ले रहे हैं एक साइड से और उधर से हम दस इंच पे ये निशान लगा रहे हैं। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना फ्रेंड्स, एक साइड से हम चौड़ी लेंगे एक बार, उससे दूसरी साइड हम फिर कम चौड़ी वाले जो हमारा निशान है, मतलब एक साइड हम सवा चार लिया है, ऐसे हम पहले तिरछा मिला लेंगे। वो मैं आपको video में आगे समझा दूंगी। पहले मैं आपको एक कली काट कट करके दिखा देती हूँ। ऐसे हम एक कली के लिए निशान लगा लेते हैं और इस निशान पे हम इस कली को कट कर देंगे, क्योंकि फ्रेंड्स अगर मैं एक साथ में सारी कली आपको समझा दूंगी तो आप पजल हो जाओगे, इसीलिए सिंपल वे में मैं आपको समझाना चाहती हूँ। ये हमारी एक कली कट हो गई है। अब हम क्या करेंगे, जिधर से हमने दस इंच लिया था वहाँ से हम सवा चार इंच लेंगे और जिधर से हमने सवा चार लिया था वहाँ से हम दस इंच लेंगे, मतलब हम अपोजिट कर देंगे इसका। अब इधर से मैंने सवा चार लिया था, अब मैं यहाँ पे दस इंच ले रही हूँ और इसको फिर तिरछा मिला रही हूँ। आप चाहे तो कली को इसके ऊपर रख के भी कट कर सकते हो, बट मैं पहले आपको सिंपल कट करके दिखा रही हूँ, उसके बाद मैं कली इसके ऊपर रख के भी आपको कट करके दिखाऊंगी। ऐसे हम इसे तिरछा मिला के और इसे इन्हीं निशानों पे कट कर लेंगे, मतलब ये हमारी चार कलियां कट हो जाएंगी। ये हमारी कलियां कट हो गई हैं। अब हम फ्रेंड्स सिंपल अपने जो ये कलियां हैं इसके ऊपर बिछा के भी हम ये निशान लगा सकते हैं। मतलब आपको ध्यान रखना है कि हमें अपोजिट रखना है। जिधर से हमने चार इंच लिया था उधर हम दस इंच लेंगे, दस इंच लिया है उधर से हम चार इंच लेंगे, मतलब तिरछा करके हमें लेना है। अब हम, मैंने ये कली बिछा दी है, मतलब सीधे से सीधा, क्योंकि एक साइड से हमारी कली तिरछी होती है, एक साइड से हमारी कली सीधी होती है, तो उसे ध्यान में रखते हुए हम इसको ऐसे ही बिछाएंगे। जैसे हमारी तिरछी कली ऐसे आ रही है तो हम ऐसे बिछा लेंगे, नहीं तो आप दो दो कली निशान लगा के कट कर सकते हो। तो मैं सभी कलियों को कट कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि हम लाइनिंग कैसे कट करेंगे।
फ्रेंड्स, बड़े ही आसान तरीके से मैंने आपको ये समझाया। अगर फिर भी आपको कुछ कन्फ्यूजन या फिर कुछ डाउट आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपके कमेंट का बहुत ही जल्दी रिप्लाई देती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये सारी कलियाँ हमारी कट कर लेंगे। अब हम अपनी इसके बाद लाइनिंग कट करेंगे। ये हमारी कलियाँ कट हो गई हैं, आप देख सकते हो मैंने सभी को इकट्ठा करके रख रखा है। अब हम अपनी लाइनिंग के लिए, अपनी लाइन लाइनिंग कटिंग के लिए अपने फैब्रिक को बिछा लेंगे। ये मैंने अपनी लाइनिंग ली है। इसको जितनी हमारी लहंगे की लेंथ थी, हमारे लहंगे की लेंथ थर्टी नाइन थी, तो इसे हम थर्टी एट लेंगे, क्योंकि लहंगे को फोल्ड नहीं करना था बट इसे फोल्ड करना है, इसीलिए ये दो इंच के करीब, तीन इंच के करीब कम हो जाएगी। मतलब तीन इंच लहंगे से छोटी हम लाइनिंग लगाएंगे, तो हम इसकी थर्टी एट इसे कट कर लेंगे। जो हमारी ये लाइनिंग है इसे हम यहाँ से कट कर लेंगे। ये डबल फोल्ड है, इसे हम ए लाइनिंग में लगाएंगे। ये मैंने कट कर ली है। अब जितनी हमारी कमर थी हम वो निशान लगा लेंगे। मैं ये फोल्ड साइड कमर की साइड रख रही हूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप किधर भी रख सकते हो फोल्ड साइड को, इसीलिए मैं कमर की साइड रख रही हूँ। अब हम अपनी कमर का निशान लगाएंगे। मेरी कमर थर्टी एट थी तो उसका मैं फोर्थ करूँगी, आधा आधा इंच दोनों साइड सिलाई में जाएगा, उसका भी मैं मार्जिन इसमें रखूँगी। मतलब मैं ये फोर्टी के करीब कट करूँगी, तो ये टेन इंच पे मैं ये निशान लगा रही हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स थोड़ा सा खुला रहेगा तो ही ठीक है, नहीं तो अगर छोटी पड़ जाएगी तो प्रॉब्लम हो जाती है। तो ऐसे हम नीचे से जितनी भी हमारी लाइनिंग का अर्ज है उससे मिला के, और हमारी कमर मैंने दस इंच ली थी उसे तिरछा मिला देंगे और अब यहाँ से हम कट कर देंगे। इसी निशान पे हम इसे तिरछा कट कर देंगे। चाहे तो फ्रेंड्स आप ऐसे ही ए लाइन में ये लाइनिंग लगा सकते हो, नहीं तो आप जो ये साइड से हमारी कली टाइप में निकला है इसे ज्वाइंट करके और आप अपने जो लाइनिंग है उसका घेर भी चौड़ा कर सकते हो। यह हमारी लाइनिंग की कटिंग हो गई है। ऊपर से भी इन दोनों हिस्सों को मैं अलग-अलग कर देती हूँ। हाँ फ्रेंड्स, लाइनिंग का बंद हिस्सा मेरी साइड है, आपको ये भी ध्यान रखना है कि बंद हिस्सा खुद की साइड करना है, उधर से हमें ये कली नहीं कट करनी है। कली हमें जहाँ से हमारी लाइनिंग चारों तरफ से खुली होगी वहाँ से हम इसे कट करेंगे। तो ये हमारी लाइनिंग भी कट हो गई है और हमारी लहंगे की कलियाँ भी कट हो गई है। और फ्रेंड्स, इसकी स्टिचिंग की वीडियो हमारे दूसरे पार्ट में आएगी, क्योंकि अगर मैं स्टिचिंग की भी वीडियो इसी के साथ डाल दी तो वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाती, इसीलिए मैंने स्टिचिंग की वीडियो पार्ट टू में डाली है जो दो दिन के बाद आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो पे को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। ऐसी हेल्पफुल वीडियो के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। Thanks for watching.